नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृषभ राशि वालों, वो कौन सी धातु का छल्ला है जो आपकी लाइफ को पूरी तरह से बदल कर रख सकता है? देखिए, वृषभ राशि जिनका स्वामी स्वयं शुक्रदेव हैं और वृषभ राशि बहुत ही धनवान, बात करने में माहिर और खूबसूरत राशि है। बहुत ही खूबसूरत माने जाते हैं वृषभ राशि वाले। और सबसे ज़्यादा अगर किसी में बुद्धि देव की भूमिका होती है तो वो वृषभ राशि में होती है, क्योंकि वृषभ वाले बुद्धिमान बहुत होते हैं, बहुत ही आत्मविश्वासी, साहसी और धनवान होने के साथ-साथ इनका एक नकारात्मक पक्ष भी है और वो है इनका जिद्दी होना। आज हम बात कर रहे हैं वो कौन से धातु का छल्ला है जो आपकी लाइफ को बदल कर रख सकता है। तो सबसे पहले बात तो ये जान लें, आपको पन्ना जरूर सूट करेगा, लेकिन पन्ना आप बिना सलाह के मत धारण कीजिएगा। अगर मान लेते हैं आपको पन्ना सूट नहीं करता, आपको ऐसा कहा गया है आप मत पहनिए, तब ऐसे में रोज सुबह नहाने के बाद ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः इस मंत्र का जप कीजिए तो आपके जीवन में बुध का जो योगदान है ना वो और भी ज़्यादा मजबूत होगा और आप और भी ज़्यादा भाग्यवान बने रहेंगे। वैसे तो बुध के बिना आपका जीवन चलता भी नहीं, जीवन में सफलता आपको मिल भी नहीं सकती अगर बुध आपका गड़बड़ हो जाए तो। इसलिए बुध को मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर हम अगर बात करें आपका भाग्य की, तो भाग्य आपका शनि ही नियंत्रित करते हैं। जो किस्मत से मिलना है वो शनिदेव के बिना बिना मिल ही नहीं सकता। और अगर शनि अनुकूल ना हो तो कोई भी चीज़ जीवन में अच्छा नहीं होता। ना आपका करियर अच्छा होगा, ना वैवाहिक जीवन अच्छा होगा और ना ही संतान का सुख मिलेगा। इसलिए यहाँ पर आपको शनिदेव को मनाना बहुत ज़रूरी है। हालांकि अभी आपके ऊपर से शनि की ढैया समाप्त हो रही है, लेकिन शनिदेव का दामन मत छोड़िएगा। रोज शाम में शनिदेव के मंत्रों का जप करते रहें और चीज़ें एकदम से आपके हाथों में आती रहेंगी। वैसे तो वृषभ राशि के जो लोग होते हैं ना, वो धनवान भी बहुत होते हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं, क्योंकि अमूमन ऐसा देखा गया है इनके जीवन में इन्हें जो चाहिए वो दैववश इन्हें मिल ही जाता है। और धन के मामले में मजबूत राशि भी होती है वृषभ राशि। पैसा बचाने का प्रयास नहीं करते। अक्सर देखा गया है इनके पास पैसा तो बहुत आता है लेकिन हमेशा जेब खाली रहती है। कहीं जाएंगे तो पॉकेट खाली है।
जिनके साथ जाएंगे उनके भरोसे चल देंगे, यानी अक्सर इनके पास पैसा नहीं रहता, बावजूद इनके कि ये पैसा बहुत कमाते हैं। तो ऐसे में आप सलाह लेकर एक ओपल या फिर एक हीरा जरूर पहनिए, ये आपको सूट करेगा। अब हम अगर बात करें तो जैसा कि हमने कहा आपको पन्ना धारण करना चाहिए। अगर पन्ना सूट करे तो अपने सबसे छोटी उंगली में हाथ में पहनिएगा बुधवार के दिन। और अगर आपको पन्ना सूट ना करे तब चांदी का छल्ला सबसे छोटी उंगली में पहने और दाहिने हाथ की मिडिल फिंगर में यानी मध्यमा उंगली में शुक्रवार के दिन एक चांदी का छल्ला आप धारण कर लें तो ऐसा करने से धन की परेशानी भी दूर होगी और सबसे छोटी उंगली में पहनने से जीवन में जो आपके बुद्धि वाली पार्ट है ना उसको भी मजबूती मिलेगी, बुद्धि भी अच्छा होगा। अगर एक अंगूठे में आप छल्ला पहन लेते हैं तो आपका शुक्र अच्छा होगा, आपका वैवाहिक जीवन अच्छा हो जाएगा। यानी संभव हो तो तीन छल्ला आप पहने, एक तो अंगूठे में और दूसरा मध्यमा उंगली मिडिल फिंगर में और तीसरा सबसे छोटी उंगली में। और अगर तीन नहीं पहन पा रहे हो तो सिर्फ एक चांदी का छल्ला दाहिने हाथ की मध्यमा उंगली मिडिल फिंगर में शुक्रवार के दिन पहन लें। तमाम चीज़ों से, परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी और आप सफलता प्राप्त करते चले जाएंगे। वैसे भी वृषभ राशि वाले बहुत ही ज़्यादा मेहनती होते हैं, अपने मेहनत के दम पर जीवन में लगभग सब कुछ प्राप्त कर ही लेते हैं। तो आपको भी जीवन में सब कुछ प्राप्त हो जाएगा, बस जैसा हमने कहा वैसे ही कीजिए। और साथ ही साथ चूँकि आपके लिए माँ लक्ष्मी की आराधना करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो ऐसे में आप कनक धारा स्तोत्र का श्रवण करें, पाठ करें तो ज़्यादा शुभ रहेगा। माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते रहें, भगवान विष्णु के शरणों में रहें। तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। आप पर भगवान की कृपा हमेशा ही बरसती रहे। हर हर महादेव। धन्यवाद।